आज हम लोग बात करेंगे बैंकिंग सिस्टम की हमारी कंट्री में जो बैंक का सिस्टम है वो धीरे-धीरे कैसे एवाल्व हो रहा है आपके 18th सेंचुरी से ले करके 21st सेंचुरी तक बैंक की क्या स्टेजेस और बैंक की क्या फेजेस थे उसके बार में हम लोग discuss करेंगे ठीक है एकदम बेसिक से लेके चलेंगे सो दाड़ आपको इसली सारी चीजे समझ में आया है और कोशिश करिएगा जितनी भी चीजे हम लोग यहां पर discuss कर रहे हैं आप साथ ही साथ में कुछ नोट्स बनाते रहें बहुत सारे हम लोग years के बार में भी जानेंगे कि कौन सा बैंक कब आया वगरा वगरा ठीक है इसके बार में भी चीजे हम लोग देखेंगे तो आपको क्या करना है अपनी और अपनी पैन उठाइए और हमारे साथ अपने नॉलज में एक एडिशन करना शुरू कर दीजे ठीक है तो सबसे पहले हमारा सवाल है कि यह बैंक यह जो टर्म बैंक है यह बैंक है क्या ठीक है कोई भी ठीक है कोई भी इंस्टिट्यूशनल सेट अप कोई भी बोडी कोई भी ओर्गनाइजेशन कोई भी इंस्टिट्यूशनल सेट अप कोई भी बोडी कोई भी ओर्गनाइजेशन कोई भी एंटर्राइज बगेरा अगर वो दो काम करती है अब वो दो काम कौन से है पहला है आपका accepting deposit टेक और दूसरे है आपका advancing loans कोई भी institutional setup या फिर body या फिर organization अगर ये दो function perform करती है यानि कि आपका accepting deposit and advancing loans तो उसको हम लोग बोल सकते हैं कि वो एक bank है ठेक है इससे आपको ये पता चल गया कि ये जो दो हमने points लिखाते हैं आपके advancing loans के ठेक है advancing loans and accepting deposit ठेक है ये क्या है आपके ये है आपके primary functions ठेक है मतलब किसी भी body organization या फिर किसी भी institutional setup को आप bank तभी consider करोगे अगर वो ये दो main functions निभा रही हो ठेक है कोई भी body कोई भी organization अगर ये दो main functions को perform कर रहे है इसका मतलब वो क्या है वो आपकी एक bank है ठेक है एक और आपका secondary function होता है secondary function में क्या क्या आ जाता है secondary function में आपका आ जाता है secondary function में भी आपकी दो चीज़े आती है पहला आपका आ जाता है agency function agency function में आपकी दो चीज़े है mainly जो आपको समझ में आ जाएगा एक होता है principal और एक होता है agent आप है principal और आपके बहाफ पर अगर bank कोई काम करता है जैसे आपके बहाफ पर अगर bank ने कोई premium payment कर दी ठीक है या फिर salary cut down कर दिया या फिर आपके account से किसी और account में transfer करना हो हर month इस type का कुछ काम जो की काम आपको करना था लेकिन आपने अपना ये काम सौप दिया किसी bank को और आपके बहाफ पर वो काम कर रहे हैं तो यह होता है आ आपका agency function मतलब आपके काम आपके बहाफ पर आपका bank करेगा ठीक है दूसरा क्या हो जाएगा दूसरा आजाएगा आपका utility function utility function में में आपका जैसे बहुत सारी चीज़े आजाती है जैसे आप एक facility ले सकते हो locker facility जब bank आपको locker facility provide करती है ठीक है तो वो आपका utility function में आ जाता है एक आपका होता है overdraft facility अब देखे हम लोगों ने ये तो बात कर ली है कि bank क्या होता है कब किसी body या इस भी institutional setup को हम लोग bank कहींगे लेकिन अब यह जो bank है यह evolve कैसे हुआ 1770 में हमारा पहला bank आया था bank of हिंदुस्तान यह जो कि आपको जानना ज़रूरी है ठीक है जो थोड़े important banks है ठीक है अब 1770 में bank of हिंदुस्तान आया था यह हमारे इंडिया का सबसे पहला bank है ठीक है अब जैसे कि आप लोग सबसे लोग जानते ही होगे ठीक है एक हमारा होता है पब्लिक सेक्टर और एक होता है प्राइवेट सेक्टर ठीक है ठीक है पब्लिक सेक्टर में जो सबसे बड़ा bank है वो है आपका SBI और प्राइवेट सेक्टर में जो सबसे बड़ा bank है वो आपका HDFC ठीक है अब यह जो SBI है State Bank of India यह सबसे बड़ा bank है पब्लिक सेक्टर का ठीक है यह इतना huge bank है कि मतलब कोई भी bank इस समय के आने वाले कई सालों तक इसको compete नहीं कर सकती अब यह question आ जा रहा है कि SBI इतनी बड़ी कैसे हुई अब इसकी सीरीज हम लोग समझेंगे SBI को समझते हुए हम लोग कई सारे banks के विवारे में बात करेंगे यह आपके एक छोटी सी कहानी जैसी है इसको कहानी समझ करके step by step चीजों को याद रखना सीखिए ठेक है और कोशिश करिए जैसे जैसे मैं यहाँ पर लिखता जा रहा हूँ आप भी मेरे साथ सा चीजों को नोट करिए देखिए तो scene क्या था इंडिया के independence से पहले Britishers इंडिया के raw materials को यहाँ से करते थे export England में और फिर वहाँ ले जा करके इसको process करते थे और फिर वहाँ से ले कर आते थे वापस से इंडिया में finished goods के form में और फिर उस finished goods को यहाँ पर इंडिया में काफी high prices पर sell out करते थे नौर्मल सी बात है यहाँ पर Britishers थे ठीक है और आपके जहाँ जिस place पर जा रहा है England मान लो England में भी Britishers है तो इसका मतलब अगर यहाँ से export कर रहा है वहाँ पर import करने वाले भी Britishers है तो फिर जब दोनों जगर उन्हीं लोगों का राज है तो इसका मतलब कोई भी duty नहीं कि वहाँ finished goods को process किया जा रहा था और यहाँ लाके sell out किया जा रहा था तो इससे क्या हो रहा था इंडिया की wealth drain हो रही थी ठीक है इसको आप wealth drain भी कह सकते हो या फिर economic drain भी कह सकते हो ठीक है अब Britishers को ऐसा महसूस हुआ ठीक है उनको ऐसा एक need arise हुआ वो कितना यहां से import कर र proper record चाहिए था अब record चाहिए था तो उनको कुछ ना कुछ तो करना पड़ता अब किसी एक particular इंसान को अगर बठा दिया जाए यह सब काम note कर निकले वो तो वो बिलकुल भी possible नहीं था क्यों क्योंकि यहां से जो resources export किये जाते थे वो आपके bulk quantity में थे और डेली डेली बहु झ Continue ऐसे में में पोट्स जहां जहां से सबसे ज़्यदा export होता था शर्थ कर भी भान को दिया प्रटिवनिकौट कर वहां बторов की यह पहले पेसी हुप जेल देखल थे कॉन-कॉन से में पर श्टे थे सबसे पहले आपका जो में पॉर्ट था वो था बॉमबी मदरास बेंगाल ये तिनों आपके मेन पोर्ट थे बॉम्बे आपका आया था 1840 में 1840 में मदरास आया था आपका 1843 में और बेंगाल आया था आपका 1809 में ठेक है तो उस समय सबसे ज़ाधा एक्सपोर्ट और इंपोर्ट किया जा रहा था कहां कहां से बॉम्बे से मदरास से और बेंगाल से अब बिटिश गवर्मेंट को जब सारा information कलेक करना था तो उनको क्या करना पड़ा इन मेजर पोर्ट के पास ही उनको एक बैंक उपन करना पड़ा बैंक का सेट अब करना पड़ा ठीक है तो उन्हों ने बैंक का सेट अब जब किया तो इन्हों क्या नाम रख दिया बैंक ऑफ बॉम्बेंग ऑफ मदरास इसका मतलब बैंक मदरास ऐसकह अइसका मतला मदरास जो年 1840 में चानक secured वाइव की ऐसके बार्व किया गया आपका कि में वर सेट अब किया आपका शसरी त्वीट से और बैंक ऑफ म मदरास और उसके बाद फिर आपका यानि कि आपका सबसे पहले आपका setup किया गया है bank of bengal 1809 में फिर उसके बाद आपका setup हुआ bank of bombay जैसे जैसे need arise होती जारी थी ज्यादा आपका transaction बढ़ रहा था वैसे वैसे banks setup किये जा रहे थे 1840 में आपका bank of bombay आ है फिर 43 में आपका madras आ है अब scene क्या था यह तिनों काम अपना बहुत अच्छा से कर रहे थे ठीक है और क्या है scene यह जो bank of bombay है bank of madras है bank of bengal है यह तिनों क्या है आपके commercial nature के है commercial bank ठीक है यह याद अखिएगा यह आपके commercial banks है ठीक है अब यह तीनों जब setup हो रहते हैं फिर उसके बाद भी कई सारे banks setup हुए PNB वी अलाहबाद भी बहुत सारे banks setup कई सारे banks setup होने के बाद फिर सही से perform नहीं कर से के तो वो liquidate भी हो चुके थे ठीक है कई सारे banks हुए अब क्योंकि banks अच्छे से काम नहीं कर पा रही थी तो Britishers को ऐसा need arise हुआ कि there must be a bank who will manage all the other commercial banks तो जब एक ऐसे bank की need arise हुई जो बाकी के commercial banks को properly manage और control करे तो जल्द से जल्द इसका setup करने के लिए उन्होंने क्या किया ये तीनों banks को merge कर दिया और इसका नाम रख दिया imperial bank of India imperial bank of India और ये कब आया आपका 1921 ध्यान से समझेगा ये तीनों banks है टेक है इन तीनों को merge करके आपका imperial bank of India बना दिया गया 1921 में टेक है और इन तीनों को एक साथ collectively हम लोग presidency bank कहते थे ये बात भी ध्यान रखेगा मतलब अगर आपसे कुछ पूछा जाता है कि presidency banks कौन कौन से थे तो आप बोलोगे bank of Bombay bank of madras and bank of bengal ठेक है imperial bank of India 1921 में आया था इन तीनों को merge करके on the recommendation of on the recommendation of jm keens ठेक है jm keens इनोंने recommend किया था कि इन तीनों को merge करके एक आप bank बनाए imperial bank of India ठेक है 1921 में अब में बात सुनते जाइए need arise हुई थी एक central bank बनाने की ठेक है जो कि बागी commercial banks को क्या करे properly manage और control करे but they don't have that much enough time to make a new central bank तो उन्होंने क्या किया यह जो imperial bank of India बनाया है इसी को बोल दिया आप हो एक quasi central bank अब quasi central bank क्या होता है quasi central bank यह होता है मतलब जो bank central bank होती नहीं है बट central bank होने की भूमिका निभाती है ठेक है for example अगर आपके class में एक monitor है ठेक है वो आज absent है और आपकी मैम ने उसके जगह आपको बना दिया monitor उस दिन के लिए तो क्या यह बताइए क्या आप सारे समय के लिए monitor आप हो गए जी नहीं monitor अभी भी वही पुराना वाला ही है ठेक है यहाँ पर बस आपको उसकी powers मिल गई है ठेक है तो यहाँ पर भी क्या हुआ यह जो imperial bank of India है इसको हमने प्रोवाइड कर दिया central banks की कुछ powers ठेक है अब normal सी बात है यह जो imperial bank of India बना यह merge होके बना था किससे bank of Bombay bank of Madras bank of Bengal जो कि क्या थे commercial nature के थे मतलब ऐसे banks जो कि profit motive होते है अब इन तीनों को merge करके जब imperial bank of India बना इसका मतलब साफ साफ यह भी है कि यह भी commercial nature का होगा यानि कि commercial bank होगा अब एक commercial bank को आप central bank बना दे रहो इसका मतलब आप उसको full power दे रहो ठीक है अब चीजे कुछ ऐसे खराब हुई British government को दिखने लगा कि यह जो imperial bank of India है यह एक commercial bank है और यह अपनी इस powers को जो कि हम लोग quasi central bank बना करके इसको दिये थे यह इसका आप गलत फायदा उठा रहा है ठीक है यह ट्राइ कर रहा है यह exploit कर रहा है बाकी banks को और ऐसे policies rules regulations बना रहा है जिससे कि उसके ही फायदे हूँ ठीक है अब जब यह सब सीन हुआ तो फिर उसके बाद आपका एक Hilton Young Commission बठाए गया ठीक है एक Hilton Young Commission बठाए गयी अराउंड आपके 1928 में ठीक है 1928 अराउंड में Hilton Young Commission बठाए गयी और उसमें discuss किया गया कि हम लोग ऐसे क्या करें कि आपका जो Imperial Bank of India यह सब गड़बर कर रहा है वो ना किया जाए तो उस committee में ठीक है क्वासी Central Bank वाली और एक नया Central Bank को set up करेंगे ठीक है और फिर उसका result क्या था वो आपको साथ साथ पता है Central Bank हमारे country का जो है वो है RBI यानि की Reserve Bank of India ठीक है फिर उसके बाद 1928 के बाद फिर जब एक मैं यह रब कर देता हूं आप लोग साथ साथ में नोट करते जाओ ठीक है और जरुद परड़ी तो पॉस करके बीच बीच में नोट करते जाना ठीक है मैं जल्दी जल्दी इसको रब कर रहा हूं तो देट मैं कम से कम टाइम में आपको ज्यादा चीज़े समझा सकूँ अब जो हिल्टन यंग कमिशन थी ठीक है हिल्टन यंग कमिशन इसको सेट अप जब किया गया था फिर उसके बाद जो मेंटिंग वही थी उसके कुछ रेजल्ट निकले थी ठीजाए पहला जो रिजल्ट निकला यह और भी Il एक्ट रिजल्ट निकला है तो यह और था रिजल्ट निकला मतलब रहे एक्ट को इन्ट्रिजटेर अन्टर्डइवकर कब कर ह tourism यह एद बहुत इंपोर्टन है थक cui Heart के बार में पता हों चैनल के आर्बियाई एक्ट कब आया था 1934 ठीक है फिर उसके बाद क्या कहीं था आर्बियाई की वरकिंग स्टार्ट हुई थी कब 1935 में ठीक है यहां ता सब्सक्राइब यह आर्बियाई के बार में था अभी वह आप अभी थोड़ा सा साइट कर दीजे की इंपीरियर बैंक ऑफ इंडिया था जिससे आपकी क्वासी सेंटर बैंक की पावर्स छीन ले गई थी अभी इसके बार में बात करेंगे परशान ना हूँ ठीक है अब हम आपको एक चीज समझा दरें देखिए समझ दीजे कोई प्राइवेट बॉड़ी है यह ओर्णाशिशन है कुछ भी मालू और एक है पडिक है क्या है एक है प्राइवेट और एक है में पड्लिक है और यहां बीच में डाल तरह ओनर्शिप प्राइवेट से किसी प्राइवेट बॉडि और इस इंस्टिटूशनल सेटप या फिर जो भी अगर उसका ओनरशिप ट्रांसफर किया जाता है पॉब्लिक को ठेक है बत्ब प्राइवेट से ओनरशिप अगर जा रही है पॉब्लिक को तो उसको हम लोग बोलते हैं और अधा पॉब्लिक से प्राइवेट के पास जा रही है तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं इसको हम लोग बोलते हैं प्राइवेट आईजेशन ठीक है इसको ऐसे बॉक्स में करके रख लीजिएगा क्योंकि यह अभी आपके बहुत यूज आने वाला है ठीक है बहुत ज्या यहां पर पॉब्लिक का जो मतलब है वो है आपका गवर्मेंट से अब यह जो RBI जब बना था तो वो नॉर्मली प्राइवेट नेचर का था तो क्या किया गया देखो नैशनलाइजेशन नॉर्मली इसलिए किया जाता है आपके जो सेटिजन्स हैं उनका आप फेट बढ़ कि बी ठेक है company A जो company है वो government company और company B आपकी private company अगर आपको investment का opportunity मिले तो आप किसमें invest करना चाहोगे नॉर्मलस ही बात है आप लोग government company के लिए option चूज कर रहे होगे क्योंकि government company में जब हम लोग invest करते है तो वहाँ पर हमारे जो पैसे होते है उसकी safety और liquidity दोनों ही बनी रह वही वाला हाल होता है आपका फिर हेरा फिर हेरी वाला 25 दिन मिल पैसा डबल और फिर उसके बाद गायब तो इसलिए नेशनलाइजेशन करना वड़ा किसका आर बियाई का कब किया गया नेशनलाइजेशन हुआ आपका 1949 में देश के आजाद होने के जस्ट बाद आपका नैशनलाइजेशन कर दिया गया किसका आर बियाईका अर बियाईका नैशनलाइजेशन हो गया कब 1949 में एक और चीज़ हुई ठीक है वो आपको ध्यान रखना होगा 1949 में एक और चीज़ क्या हुई देखे जैसे RBI को properly control और manage करने के लिए उसके लिए एक अलग से act बनाया गया है वैसे commercial banks को properly guidance के लिए ठीक है एक और act बनाया गया है ठीक है commercial banks के लिए जो act बनाया गया है उसका नाम है आपका banking regulations act ठीक है और यह 1949 है तो कॉमा लगा के आप 1949 लेख सकते हो ठीक है BRA banking regulations act 1949 यह किसके लिए लाया गया है यह आपके लिए यह लाया गया था आपके commercial banks के लिए ठीक है तो याद रखेगा RBI के लिए आया था RBI Act यानि 1934 में Act आया था और commercial banks के लिए एक Act लाया गया था सॉरी commercial banks के लिए एक Act लाया गया था जिसका नाम है banking regulations act 1949 अब इसकी भी एक कहानी है बट उससे पहले हम आपको अच्छे चलो पहले यहीं बता देते ठीक है आपके banking regulations Act को बनाया गया था तो उस समय इसका banking regulations Act नहीं नाम था उस समय इसका नाम था या फिर जितनी भी ऐसी bodies हैं जो आपके वही दो main primary functions को perform कर रहे यानि कि क्या आपका accepting deposit and advancing loans जो भी setups आपके यह दोनों functions प्रोवाइड कर रहे है उनके लिए आपका यह banking companies act बनाया गया था ठेक है banking companies act अब उस समय के टाइम पर कुछ ऐसे cooperative societies थी जो कि यह दोनों functions perform कर रहे थी लेकिन perform करते वग्द वो आपके इस act को follow नहीं कर रहे थी अब जब follow नहीं कर रहे थे इसको कहानी के terms में ले ना मैंने आपको मतलब चीजों को याद अखने के लिए एक ठोड़ा कहानी बना दिया अब जब वो इस act को follow नहीं कर रहे थे तो government को officials उनके पास पहुचे जगा जगा पर जहां पर भी थे तो उनके पाप पूचे तो उनका साफ साफ सिर्फ यही कहना था आपने जो एक्ट बनाया है उसमें यह जो word है companies इसके वज़ाजे हम follow नहीं कर रहे है क्योंकि आपने आप मेंशन किया companies ठेक है और हम तो company है नहीं हम तो cooperative society है तब तब government ने क्या किया 1965 में आपका यह जो banking companies act है उसको rename कर दिया है banking regulations act में ठेक है लेकिन इसका नाम अभी भी 1949 ही पड़ेगा आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि banking companies act 1949 का एक amendment आया था 1965 में जिसमें क्या हुआ था उसको वापस rename किया गया सिर्फ rename किया था banking regulations act 1949 ठेक है मतलब सिर्फ नाम चेंज किया गया था companies के जगह regulations लगाय था बाकि आपका year वगेरा वही रहेगा ठेक है यह बस बात कर ली कि RBI आपका एक्ट पासवा था RBI एक्ट का 1934 में उसको nationalize किया गया था 1949 में और RBI के working start को हुई थी मतलब RBI के establishment कब हुई थी 1935 में यह चीज़ दियान रखना पया banking regulations act का आया था आपका commercial banks के लिए कब आया था 1949 में हाँ अब यह regulations act पहले था banking companies act लेकिं 1965 में इसका नाम change करके यह कर दिये गया और private से अगर public जाती है कोई ownership the transfer of ownership from private to public is known as nationalization and the transfer of ownership from public to private is called as privatization ठीक है आगे चलते है तो फिर हम लोग बात कर रहते हैं आपको याद होगा अभी imperial bank of India के बार में हम लोगों ने कुछ बात की थी imperial bank of India ओके ठीक है इसके बार में हमने बात की थी इसको provide की गई थी क्या central banks की कुछ power जिसकी वज़े से हम लोग इसको बोलते हैं क्या quasi central bank मतलब यह central bank की भूमिका निभाएगी लेकिं इस central bank होगी नहीं ठीक है यह बात आपको धियान रफना पड़ेगा अब क्या सीन है imperial bank of India जब इस powers का जब कौसी central bank उसको बना दिया गया तो इस power का वो misuse करने लगी और misuse करने लगी तो फिर Britishers नहीं क्या किया इससे इसकी power यह वाली छीन ली ठीक है बोल दिया कि बिटा आप central bank बनने के लायक ही नहीं हो आपकी आउकात सिर्फ commercial nature की ही है आप वही काम करो ठीक है तो imperial bank of India फिर कैसे continue कर दिया as commercial bank अपना काम करना continue कर दिया ठीक है जब वो commercial bank के तरह अपना काम कर रहा था ठीक है काम अच्छा भी कर रहा था मतलब जो उसका काम था वो करने में वो expert था हां मतलब central bank बनने के लायक नहीं था ठीक अब जैसा कि आपको पता है nationalization का बार में हम लोगों नहीं देख रहता था ठीक है क्या the transfer of ownership from private to public is called as nationalization अब लोगों का faith तो बढ़ा नहीं था तो धीरे धीरे क्या किया गया देखो ध्यान रखना पूरे इंडिया में जो पहला bank जो कि nationalize किया गया था वो था आपका RBI यानि कि reserve bank of India ठीक है फिर उसके बाद आपका nationalize किया गया 1955 में किसको imperial bank of India को imperial bank of India को nationalize किया गया था आपके 1955 में ठीक है normal सी बात है देखो ध्यान से सुनना जब आप छोटे थे ठीक है जब आप school भी join नहीं किये थे तो उस समय आपके parents आपको अलग-अलग नामों से बुलाते होंगे छोटू, बिट्टू, मिन्टू, चिन्टू, बेबी, बाबू, शोना इन नामों से तो शायद आप लोग को अभी भी बुलाया जा रहा होगा, इसको छोड़ो, मतलब इस नामों से आपको बुलाते थे जब आप join भी नहीं किये थे, ठीक है तो जब आपने school join किया, तो फिर आपका एक official name रखा गया है, मतलब आपने क्या किया, अपना एक level up कर दिया ठीक है, वैसी यहाँ पर भी जब Imperial Bank of India को nationalize किया गया, तो इसका भी rename किया गया इसको rename करके बनाया किया गया, SBI, State Bank of India, ठीक है, अब आप खुद सोचो, ऐसा bank जो कि already तीन banks को merge करके बना है अब आप पूछो कि कैसे सर, अरे यह जो Imperial Bank of India था, ठीक है यह आपके merge करके बना था ना, आप पिछले अपने notes देख लो, उसमें था ना तीन bank Bank of Bombay, Bank of Madras, Bank of Bangal, इन तीनों को merge करके आपका Imperial Bank of India बना था, और इसी का तो नाम हम लोग रिनेम कर दिया, क्या नाम रखा हम लोग ने, SBI यानि कि State Bank of India, ठीक है, ध्यान रखिएगा, State Bank of India, अब खुद सोचो, मालो एक bank है आपका PNB, ठीक है, एक individual bank है, और दुसरे साइड ह आपका SBI, जो अलड़ी तीन banks को merge करके बना है, ठीक है, तो normal ही बात है, आपका SBI बढ़ा होगा, अब SBI बढ़ा तो था, अब कई सारी छोटी ऐसे banks, जो कि properly काम नहीं कर पा रही थी, वो भी धीरे-धीरे किस में merge होती जा रही थी, SBI में, ठीक है, इस समय around 16 plus banks आपके SBI म मर्ज हो चुके है, ठीक है, तो अगर banking sector के बारे में बात किया जाता है, कि public sector में, ठीक है, public sector में, कौन-कौन से banks काम कर रहे हैं, तो एक, दो केटेगरी में नाम दिया जाता है, पहला लिया जाता है SBI का, और दूसरा लिया जाता है nationalized bank का, मतलब जितने भी banks nationalized है, यानि कि government के control में, आप इसी से अंदाजा लगा सकते हैं कि SBI कितना बड़ा bank है कि SBI को अलग से count किया जा रहा है, और बाकी की जो nationalized banks है, उसको collectively count किया जा जा रहा है, ठीक है, तो आज हम लोगों ने बात कर ली SBI के बारे में, ठीक है, आज हम लोगों ने बात कर ली RBI के बारे में आज हम लोगों ने बात कर ली, privatization क्या होता है, nationalization क्या होता है, ठीक है, इंडिया के independence से पहले का क्या scene था, वो हम लोगों ने discuss कर लिया है, और फिर आगे का क्या scene है, यानि कि after independence, यानि कि आप कह सकते हो, post independence, उसका क्या scene रहा होगा, उसके बारे में हम लोग discuss करेंगे, next video म ठीक है तो आज की क्लास हम लोग यही पेंट करते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज डू लाइक और क्या नम है अपने फीडबैक जरूर शेयर करिए अभी हम लोगों ने स्टार्ट किया है यह चैनल तो अगर आपको कुछ पसंद आता है तो वो भी आप लिखिए और अगर आपको फीडबैक देना चाहते हो तो वो भी लिखिए कुछ पसंद आये तो भी आप मेंशन करिए कुछ अच्छा ना लगा हो या फिर आपको लगा हो कि हां इंप्रोव्मेंट करने की सोबत है तो उसको भी आप वहां पर मेंशन करिए ठेक है चलिए आप सभी अपना ध्यान रखे खूब सारा पानी पिए अपने पेरिंट्स का रस्पेक्ट करिए और अपनी पढ़ाई कंटीनियू रखिए Thank you so much.